Hello everyone, GK chapter 19 open कीजिए बुक। इस पर दिया हुआ है आपको Happy Hours. Schedule for the day is given below. एक जो दि, एक दिन का शेड्यूल दिया हुआ है आपको नीचे, ठीक है। Arrange it in the proper order by numbering the squares, also fill in the proper time. तो आपको इन्हें अरेंज करना है। कैसे करना है? ये जो स्क्वायर्स दिए हुए हैं उनमें नंबरिंग करनी है कि वन टू थ्री फोर ऐसे, ठीक है। और इनमें टाइम भी फिल करना है। तो चलिए देखेंगे पहले कैसे फिल करना है हमको। तो पहले तो हम स्क्वायर में देखेंगे कि सबसे पहले हम जब दिन स्टार्ट होता है, मॉर्निंग होती है, तो हम क्या करते हैं, पहले खड़े होते हैं। तो फर्स्ट जो स्क्वायर दिया हुआ है देखिए उसमें मैंने वन लिखा हुआ है, ठीक है। तो उसमें वन फिल करेंगे, फिर लिखेंगे I get up at A M. अब इसमें आपको अपने अकॉर्डिंग भरना है, ठीक है। सबका अपना अपना टाइम है जगने का, तो सब अपने अकॉर्डिंग फिल करेंगे। तो इसमें जब आप जागती हैं ना, वो वाला टाइम लिखना है। तो मैंने इसमें सिक्स फिल किया है, सिक्स ए एम। अब आप जब जिस टाइम जागते हैं ना, आप वो फिल करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये फर्स्ट हुआ। अब जागने के बाद आप क्या करते हैं, ब्रश करते हैं, ठीक है। तो ब्रश के लिए देखिए लास्ट वाली लाइन में, सबसे लास्ट में जाइए आप, ये दिया हुआ है लास्ट में, तो इसमें स्क्वायर जो बना है उसमें सेकंड लिखेंगे। मैंने लिखा हुआ है, लिखिए सेकंड। फर्स्ट आप खड़े हुए, उसका टाइमिंग आपने फिल किया, आप अपने अकॉर्डिंग सब कर लेंगे फिल। सेकंड में देखिए सेकंड लिखा है स्क्वायर में, अब रीड करेंगे क्या लिखा है। Name the first thing you do after waking up in the morning. आप जब खड़े होते हैं ना, उसके बाद आप जो भी फर्स्ट थिंग करते हैं मॉर्निंग में, उसका आपको लिखना है। तो देखिए साइड में दिया हुआ है पिक्चर, क्या कर रहा है, ब्रश। तो क्या लिखा मैंने, ब्रश माई टीथ, ठीक है। खड़े होके आप ब्रश करते हैं, तो लिखेंगे यहाँ पे B R U S H brush, M Y my T double E T H teeth. अभी थर्ड देखेंगे कि थर्ड लाइन कौन सी आएगी। तो देखिए जो थर्ड है वो सेकंड नंबर पर दी हुई है, ऊपर से देखिए इसमें लिखा है I have my breakfast at. तो देखिए आप खड़े हुए, आपने ब्रश किया, अब आप क्या करेंगे, ब्रेकफास्ट करेंगे, ठीक है। तो थर्ड लिखेंगे स्क्वायर में। अब ब्रेकफास्ट आप कितने बजे करते हैं वो आप टाइमिंग डालेंगे। मैंने इसमें सेवन थर्टी ए एम लिखा है, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग फिल कीजिए। अब थ्री हो गया, अब फोर्थ देखेंगे। ब्रेकफास्ट किया, फिर क्या करेंगे, स्कूल जाएंगे। तो स्कूल का ये दिया हुआ है, फोर्थ नंबर लिखेंगे।
ठीक है, fourth, I go to school at, अब आप स्कूल कितने बजे जाती हैं वो लिखना है। अभी तो आप कोई नहीं जा रहे हो ना, लेकिन जाते थे ना, लास्ट ईयर जाते थे, आगे भी जाएँगे। तो इसमें मैंने एट लिखा है, ठीक है। साढ़े सात पर आपने लंच ब्रेकफास्ट किया और एट बजे आप स्कूल गए, तो इसमें एट फिल किया है मैंने। आप अपने अकॉर्डिंग कर लें कितना फिल करना है आपको, ठीक है। स्कूल की टाइमिंग फिल करनी है। फोर हो गया। अब फिफ्थ वाला देखेंगे, आई प्ले एट, अब आ, अभी टू बचे थे तो फिफ्थ पे यही वाला आएगा, आई प्ले एट। जब आप खेलते हैं कितने बजे खेलते हैं वो टाइमिंग लिखनी है आपको। मैंने फाइव लिखा है। और लास्ट सिक्स्थ देखिए, I go to bed at, सोने का टाइम, ठीक है। तो उसमें लास्ट हो गया सिक्स लिखेंगे, और जब आप सोते हैं वो टाइमिंग लिखनी है आपको। मैंने नाइन लिखा हुआ है। फिल हुआ सबका। अब देखिए समझिए, पहले हमने क्या किया, फर्स्ट लिखा आई गेट अप एट, जितने बजे आप खड़े होते हैं वो लिखना था। फिर सेकंड खड़े होने के बाद name the first thing you do after waking up in the morning, उससे हमने सेकंड लिखा, उसमें लिखा ब्रश माई टीथ। थर्ड देखेंगे, I have my breakfast at, जब आप ब्रेकफास्ट करते हैं वो टाइमिंग। फिर उसके बाद फोर्थ वाली I go to school at, जब आप स्कूल जाते हैं वो time. Fifth I play at, जब आप खेलते हैं वो टाइम। और सिक्स्थ पे I go to bed at, जब आप सोते हैं वो टाइम, ठीक है। चलिए इसी वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे, चैप्टर ट्वेंटी Eating Time। यहाँ पर आपको क्या है, कुछ आ, कुछ चीज़ें दी हुई हैं जो कि आपको खाने में पसंद होती हैं, तो उनके नेम्स लिखने हैं आपको। आ, कुछ हिंट दी हुई है उसमें, यानी कि फिल कर रही है, कुछ स्पेलिंग को कंप्लीट करना है। तो देखिए फर्स्ट क्या दिया हुआ है, पिक्चर से समझ आ रहा है समोसा, तो स्पेलिंग लिखेंगे, एस ऑलरेडी फिल है, S A M O S A, complete कीजिए। सेकंड देखिए pastry, P A S T R Y, pastry. Third sandwich, S A N D W I C H, sandwich. Fourth B R E A D, bread. Fifth I C E C R E A M, ice cream. और sixth B U double T E R, butter.